नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आपने देखना शुरू किया है live cities. देखिए, बिहार में सत्ता की सियासत, सरकार को बचाने या फिर गिराने की कवायद, अब काउंटडाउन स्टार्ट है। 48 घंटे से भी कम बचे हैं जब ये फैसला हो जाना है कि बिहार में नीतीश कुमार संग बीजेपी की सरकार आगे चलती रहेगी या बहुमत परीक्षण में सरकार गिर जाएगी। बहुत तेज तैयारी है दोनों ओर से, एनडीए की ओर से भी और Lalu Yadav Tejashwi Yadav की ओर से भी। लेकिन जो खबरें आ रही हैं, देखिए आज पटना में, आज पटना के लिए बिग डे है। आज जेडीयू के विधायकों को बिहार सरकार के मंत्री श्रवण कुमार ने दिन के भोज पर बुलाया है और इसमें नीतीश कुमार को भी शामिल होना है। उधर आरजेडी के विधायकों की भी बैठक रखी गई है। लेकिन जो खबरें आ रही है वह चौंकाने वाली है। देखिए, जेडीयू के भीतर सेंधमारी की कोशिश तो की ही जा रही है और नीतीश कुमार के क्राइसिस मैनेजर लगे हैं कि किसी तरीके से कोई सेंधमारी न हो। कांग्रेस ने अपने विधायकों को हैदराबाद में ले जाकर रखा है और बीजेपी के विधायक बोधगया में हैं। ये सभी के सभी कल पहुंचेंगे जो पटना से बाहर है। लेकिन आज जब Tejashwi Yadav की बैठक हो रही है तो बड़ी खबर ये आ रही है कि इस बैठक में मोकामा की विधायक नीलम देवी, जो बाहुबली अनंत सिंह की पत्नी है, वह शामिल नहीं हो रही हैं। देखिए, नीलम देवी आरजेडी की विधायक हैं और वह बैठक में क्यों नहीं शामिल हो रही हैं? कहने वाले कह रहे हैं कि नीलम देवी Lalu Yadav और Tejashwi Yadav के रडार से बाहर है, मतलब ठीक से संवाद स्थापित नहीं हो पा रहा है। हमने इस बात को कंफर्म करने की कोशिश की और यह बात कंफर्म हुई कि आज नीलम देवी राजद विधायकों की बैठक में शामिल होने को नहीं जा रही हैं। तो नीलम देवी हैं कहां? नीलम देवी के बारे में खबर यह मिल रही है कि वो दिल्ली में है। अब देखिए, दिल्ली पटना की दूरी इतनी बड़ी दूरी नहीं है कि जब सत्ता की सियासत, सत्ता का संघर्ष इतना बड़ा हो तो नीलम देवी दिल्ली से फ्लाई कर पटना नहीं पहुंच सकती हैं। तो आज वो पटना में मीटिंग में शामिल नहीं होगी। अब इसके तमाम अर्थ और मायने लगाए जा रहे हैं। क्या नीलम देवी सोमवार 12 फरवरी के दिन भी बिहार विधानसभा में मौजूद होंगी? देखिए, हमने नीलम देवी और अनंत सिंह के कुछ करीबियों से बातचीत करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि देखिए, सोमवार को वह जरूर विधानसभा में होगी, लेकिन जेडीयू के नेताओं को भरोसा है कि नीलम देवी हमारे पक्ष में, मतलब जेडीयू इस समर्थन में है। जेडीयू यह सोच रहा है कि जो अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा उसके पक्ष में नीलम देवी वोट नहीं करेंगे। लेकिन यह कैसे संभव होगा? व्हिप जारी होगा, तमाम चीजें होंगी, लेकिन क्या परिस्थितियां बनती हैं? तो नीलम देवी, आप समझ ही सकते हैं, अनंत सिंह जेल काट रहे हैं और किन परिस्थितियों में उन्हें जेल जाना पड़ा। और मोकामा में देखिए, नीलम देवी अकेली महिला विधायक हैं जो आरजेडी में जाति से भूमिहार हैं। मतलब हम महिला विधायक भी ना कहें, विधायक कहें, पुरुष, पुरुष में और महिला दोनों में अकेली विधायक जो भूमिहार हैं। तो देखिए, नीलम देवी को लेकर संशय की स्थिति बन गई। आज दैनिक जागरण में एक रपट छपी है कि 12 विधायक, आरजेडी के 12 विधायक Lalu Yadav के रडार से बाहर है। देखिए, मैं इस बात से नहीं सहमत होता हूं कि 12 विधायक रडार से बाहर हैं। हां, लेकिन कुछ विधायक जो हैं इधर उधर दिखाई पड़ रहे हैं, यह बात सच है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है। और इन विधायकों पर जो संपर्क में नहीं है या ठीक से रणनीति का हिस्सा नहीं बन रहे हैं, उन्हें लेकर चिंताएं हैं Lalu Yadav की और नीतीश, Lalu Yadav और Tejashwi Yadav की, क्योंकि Lalu Yadav और Tejashwi Yadav इस संकल्प में लगे हैं कि 12 फरवरी को नीतीश कुमार की सरकार गिरा देनी है। देखिए, जो दूसरा नाम चौंकाने वाला है वह नाम है जिन पर आज नजर रखनी होगी, आनंद मोहन के बेटे चेतन आनंद, जो शिवहर से आरजेडी के एमएलए हैं। उनके बारे में भी दैनिक जागरण की रिपोर्ट कह रही है कि वह भी Lalu Yadav और Tejashwi Yadav के रडार से बाहर चले गए हैं। देखिए, बीच में कैसी तलखी हुई थी Lalu Yadav, मतलब वह बयान ठाकुर का कुआं जो मनोज झा ने पढ़ा था राज्यसभा के भीतर, इसके बाद आनंद मोहन किस तरीके से बरस पड़े थे, जीभ काट लेने की बात यह भी कह दी थी। और इसके बाद Lalu Yadav और Tejashwi Yadav का जो रिएक्शन रहा था वह आनंद मोहन के पक्ष में नहीं, वह मनोज झा के पक्ष में है। तो देखिए, इसके बाद यह दिखने लगा था कि आनंद मोहन जो हैं वह नीतीश कुमार के ज्यादा करीब हैं, वह नीतीश कुमार से लगातार मुलाकात करते रहे। और आपको पता है कि आनंद मोहन की जो रिहाई हुई है वह रिहाई भी अब सुप्रीम कोर्ट में फंसता हुआ, फंसती हुई रिहाई फंसती हुई दिखाई पड़ रही है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उस याचिका पर संज्ञान ले लिया है, सुनवाई की है। आनंद मोहन को कह दिया गया है थाने में हाजिरी लगाइए, पासपोर्ट जमा कर दीजिए। महागठबंधन की सरकार के वक्त आनंद मोहन की रिहाई का फैसला हुआ था। तो आनंद मोहन के बेटे चेतन आनंद, उनके बारे में भी खबर यह है कि वे गायब हो सकते हैं, मीटिंग में शामिल नहीं हो सकते हैं, उन पर नजर रखनी होगी। देखिए, आनंद मोहन की प्रायोरिटी इस वक्त क्या है? आनंद मोहन की प्रायोरिटी ये है कि वह अपनी पत्नी लवली आनंद या फिर छोटे बेटे को लोकसभा पहुंचाना चाहते हैं। अब वैकेंसी कहां है? देखिए, उनकी तैयारी शिवहर में लगातार चल रही थी, लेकिन हमने देखा है कि जब से बिहार में एनडीए की सरकार बनी है, उन्होंने अपना ध्यान वैशाली की ओर भी केंद्रित करना शुरू किया है। वैशाली लोकसभा क्षेत्र से लवली आनंद कभी प्रतिनिधित्व कर भी चुकी हैं और उस जमाने में उन्होंने सत्येंद्र नारायण सिन्हा की पत्नी किशोरी सिन्हा को चुनाव हरा दिया था और उस चुनाव को हमने करीब से देखा था जब वैशाली में राजपूत और भूमिहार एक हो गए थे। लेकिन संकट यह है कि यदि आनंद मोहन नीतीश कुमार की ओर होते हैं या यूं कहें कि एनडीए में शामिल रहते हैं, एनडीए को समर्थन देते हैं, तो वैशाली की जो सीट है वह लोजपा की सीट मानी जा रही है और लोजपा में कई लोग दावेदार हैं। बीना देवी जो वैशाली की सांसद हैं, वह पशुपति कुमार पारस के गुट से वापस आ गई हैं चिराग पासवान के गुट में, तो देखने वाली बात होगी। वहां देखिए विनीता विजय जो अमर पांडे की पत्नी है, वह भी तैयारी कर रही है, उन्हें पार्टी में शामिल कराया गया है। देखिए, लोजपा के ही इंजीनियर रविंदर सिंह, उनकी तैयारी भी चल रही है। तो क्या लवली आनंद लोजपा के टिकट पर चुनाव लड़ेंगी? यह भी समझने वाली बात होगी। क्या बीजेपी और जेडीयू यह सीट लोजपा को कहेगी कि आप लवली आनंद को चुनाव लड़ा दीजिए? तो ये सारी स्थितियां, परिस्थितियां। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि अनंत सिंह की पत्नी आज मीटिंग से गायब होने जा रही हैं, सोमवार को रहेंगी कि नहीं रहेंगी, यह देखने की बात होगी। चेतन आनंद पर नजर रखिए और कौन-कौन से विधायक जेडीयू की भोज में नहीं आए। आज श्रवण कुमार के यहां जो भोज है जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी शामिल होना है। देखिए, जेडीयू की ओर से क्राइसिस मैनेजर बने हुए हैं अशोक चौधरी, संजय झा, श्रवण कुमार, संजय गांधी, ललन सिंह तो हैं ही। तो हमने ये भी देखा था कि दोनों पक्षों में, मतलब यदि नाराजगी की बात करें तो जेडीयू के भीतर भी जो नाराज विधायक दिख रहे थे उनमें अधिकांश संख्या भूमिहार विधायकों की थी। और कांग्रेस के भीतर भी जो बेचैनी, देखिए कांग्रेस के भीतर इस वक्त जो है दोहरी चुनौती है। एक चुनौती तो अपने विधायकों को एकजुट रखने की है और दूसरी चुनौती यह है कि राज्यसभा की जो छठी सीट है वह कांग्रेस को ही मिल जाए, अखिलेश प्रसाद सिंह को ही मिल जाए। तो इस दोहरी चुनौती से कांग्रेस जूझ रही है। आगे क्या होगा, आज दिन भर क्या चलता रहेगा, यह भी आपको हम बताएंगे। आप देखते रहिए live cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल live city को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।